Hello friends, welcome है आपका हमारे इस Technical Mahtab YouTube channel में और मैं हूं आपका दोस्त महताब आलम। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रिसेंटली मैंने एक वीडियो पोस्ट किया है जो कि ये है। इस वीडियो पे मेरे प्यारे व्यूअर जिनका नाम है मयंक चौपाल, उन्होंने ये कमेंट किया है कि Amir Siddiqui की call recording leak हुई है, उसे आप फैला दो, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। तो बिना वक्त जाया किए इस रिकॉर्डिंग को प्ले करते हैं। लेकिन प्ले करने से पहले एक बात कहना चाहता हूं, एक जरूरी बात है। जरूरी बात यह है कि Amir Siddiqui ने carryminati के बारे में बहुत गंदी गंदी गालियां दी हैं, इतनी गंदी कि मैं आपको सुना नहीं पाऊंगा। इसलिए मैंने गाली वाली पार्ट्स को कट कर दिया, क्योंकि मेरे चैनल पे 13 साल से लेकर 65 साल की उम्र तक के लोग वीडियोस देखते हैं। अगर आप ओरिजिनल रिकॉर्डिंग सुनना चाहते हैं जिसमें बहुत गंदी गंदी गालियां हैं, तो आप मुझे मेल कर सकते हैं technicalmehtab@gmail.com। मैं आपको मेल के जरिए वो रिकॉर्डिंग भेज दूंगा, फिर आप उस रिकॉर्डिंग को सुन पाएंगे। चलिए हम रिकॉर्डिंग को प्ले करते हैं।
मतलब आज मेरी बजी है तो तुम लोग मजे ले रहे लेना, सही है सही है, ले लो मजे ले लो, दोस्त लोग ही है तुम लोग, दोस्त लोग मजे नहीं लेंगे तो कौन लेगा।
आमिर भाई, सबसे पहले आप मुझे ये बताओ कि आप ऐसा काम करते क्यों हो जो लोग आपसे मजे लेंगे, और वैसे आपसे कौन मजे ले रहा है? वीडियो डिलीट तो carryminati की हुई है और आप बोल रहे हो कि लोग मुझसे मजे ले रहे हैं। कमाल है
जोक्स अपार्ट, लेकिन जैसा तुम लोग ने बोले कि वो कैरी है तो भाई कोई भगवान नहीं है, carryminati है, वो भी एक इन्फ्लुएंसर ही है। 6 साल मेहनत किया है तो आज उसका नाम हुआ है। अपन 1 साल में मेहनत करके इतना है। अभी अपना डिस्क आ रहा है, इसको डिस्क करेंगे अपन।
भाई, आपका डिस्क क्या आ रहा है और उसमें है क्या?
और बाकी रमज़ान था इसके लिए चुप बैठा था, गाली गलौज नहीं कर रहा था, लेकिन अब करूँगा मैं रमज़ान के बाद जो ट्रैक रेडी कर रहा हूँ ना उसके लिए। तू गाली जो दे रहा है ना वो गाली में PhD करके बैठे हम लोग ने, तो इसके कान से खून निकाल के इसकी नहीं, मेरा नाम आमिर नहीं। वीडियो में पॉइंट देने ही नहीं वाला हूँ ना, सिर्फ गाली दे रहा हूँ। उसको तो ऐसी ऐसी गाली दूंगा ना बंटा है, उसको तो मैं सीधा यही बोलने वाला हूँ जो तू कुत्ते की तरह भौंकते रहता है यहाँ पे यूट्यूब पे।
भाई आप ये क्या कह रहे हो कि रमजान था इसलिए चुप था, गाली गलौज नहीं कर रहा था, लेकिन अब करूंगा। पहले आप मुझे ये बताओ, क्या खुदा ने रमजान के बाद गाली देने की इजाजत दी है? अभी आप क्यों नहीं दे रहे हो? क्योंकि गुनाह होगा। क्या रमजान के बाद गुनाह नहीं होगा? भाई मैं भी एक मुसलमान हूं, वो भी सच्चा मुसलमान। मैं हमेशा सच का साथ देता हूं, आपकी तरह गाली गलौज की बात नहीं करता।
और फिर ये एक पॉइंट हो गया। फिर एक पॉइंट रहेगा कि carryminati सोच, कल को तेरे बच्चे जब स्कूल जाएंगे और टीचर पूछेगी कि तेरा बाप क्या करता है, तो तेरा बच्चा टीचर को क्या बोलेगा, और गाली गलौज करता है मेरा बाप।
भाई आप दूसरे के पीछे क्यों पड़े हुए हो? कल का उसका बच्चा होगा, वो स्कूल जाएगा, टीचर उसे क्या कहेंगे वो उसका मैटर है, आप बीच में क्यों पड़ रहे हो? आप जाके सर पे अंडे फोड़ो ना, ये जो कंटेंट बनाते थे ऐसा।
ये है अंडा, इसको आपको अपने सर पे फोड़ने का है
ऐसे।
शायद आप लोग की वीडियोस नहीं दिख रही रहेगी इन लोग को, हम लोग की वीडियोस ज्यादा ही दिख रही है, इसी के लिए तो आप लोग रोस्ट कर रहे हो ना हम लोग को, क्योंकि हम लोग ज्यादा दिख रहे हैं।
भाई आप carryminati से क्यों कंपेयर कर रहे हो? उसका अलग लेवल है, उसके अंदर इतनी गट्स है, वो आज तक मैं किसी में नहीं देखा। वो कड़वा बोलता है लेकिन सच बोलता है। आपको याद होगा कि carryminati ने बाबा राम रहीम को भी नहीं छोड़ा, उस पर भी रोस्ट वीडियो बनाया, उस पर भी आवाज उठाई थी।
हालांकि वो अभी जेल में है, लेकिन उस टाइम वो बाहर था। इतने पावरफुल आदमी के ऊपर रोस्ट करना बहुत बड़ी बात है। गट्स चाहिए, गट्स, जो कि मुझे नहीं दिखता किसी में। मैं गर्व करता हूं ऐसे यूट्यूबर पे जिसके अंदर इतनी हिम्मत है। दोस्तों आगे क्या होगा क्या नहीं, क्या अपडेट्स आ रहे हैं, कौन क्या बोल रहा है, जो भी न्यूज़ आएगा वो आपको मेरे चैनल पे देखने को मिलेगी। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से Technical Mahtab यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। उससे होगा ये कि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा, फिर आप उस वीडियो को देख पाएंगे। खैर मैं मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।